तो चलो प्यारे बच्चे इस वाले क्वेश्चन को देखते हैं। कहता है कि ग्रेविटेशनल आ, हमें फील्ड निकालना due to uniform rod of mass M, ये हमारा रॉड है जिसका मास एम है, लेंथ एल है, और ये जो है पॉइंट एक डी डिस्टेंस पर कोई पॉइंट है, this distance is point a distance D. तो और ये भी ध्यान रखना ये मिड पॉइंट है, दे तो ये कितना हो गया एल बाई टू हो जाएगा, और ये भी डिस्टेंस कितना हो जाएगा एल बाई टू हो जाएगा। ये एल बाई टू है तो ये एल बाई टू ही हो जाएगा, ठीक है। तो इसका क्या लॉजिक है, तो क्या लॉजिक क्या अप्लाई किया जाए भाई, छोटे से एलिमेंट का निकाला जाए, यहाँ एक छोटा डिफरेंशियल एलिमेंट लिया जाए और उस डिफरेंशियल एलिमेंट कितने डिग्री पे है, कुछ एंगल पे है, मान लेते हैं थीटा डिग्री पर है, और फिर लिमिट लगा के प्लस थीटा से इधर भी माइनस थीटा तक इंटीग्रेट कर दिया जाए। तो ये लिमिट लगा के यहाँ एक जनरल एंगल ले लेते हैं, तो माइनस थीटा तो माइनस थीटा से प्लस थीटा इंटीग्रेट कर देंगे। तो चलो सबसे पहले हमें थीटा की वैल्यू साइडों के टर्म में लिख लेते हैं, ठीक है। पहले हम सबसे पहले ये काम करते हैं कि ये जो है ये यहाँ से ये पूरा का पूरा तुम देखोगे ये वाला जो लेंथ है, इस लेंथ को मैं साइड के टर्म में लिख लेता हूँ। यहाँ तुम देखोगे ये वाली जो लेंथ है, ये यहाँ से ये वाली लेंथ है वो कितनी हो जाएगी, how much this length and also this length will be same. तो ये पूरा जो आ जाएगा that is D square plus L square upon four under root, ठीक है। तो ये पूरा आ जाएगा four D square plus L square over four, ये सब कुछ अंडर रूट। तो फाइनली इसकी जो वैल्यू बनेगी वो बनेगी four D square plus L square under root और डिवाइडेड बाई टू। तो दिस इज हाइपोटेन्यूज। यहाँ पे ये पूरा का पूरा एंगल कितना है, ये पूरा एंगल मैं अल्फा मान लेता हूँ, ठीक है। तो ये पूरा एंगल कितना हो जाएगा माइनस अल्फा। तो साइन अल्फा की वैल्यू हमें फ्यूचर में ज़रूरत पड़ेगी, या कॉस अल्फा की या टेन अल्फा की। तो मैं साइन अल्फा की वैल्यू निकाल लेता हूँ। तो sine alpha is equal to P by H, तो पी एच ये by two L by two, और यहाँ से एच की वैल्यू हम पहले ही निकाल लिए हैं four D square plus L square under root, और ये डिवाइड कर दूँ मैं टू से, तो ये टू इस टू को कट गया। तो फाइनली मुझे साइन अल्फा की जो वैल्यू आ जाएगी वो आ जाएगी L by four D square plus L square, this is basically nothing, ये सब कुछ अंडर रूट रहेगा। तो अगर तुम ये देखोगे तो इसको हमें फ्यूचर में ज़रूरत पड़ेगा साइन अल्फा, तो हमारा लिमिट जाएगा माइनस अल्फा से प्लस अल्फा। तो बेसिकली अब कुछ करना नहीं है, अब बेसिकली रॉड को मैं चलो एक रॉड है, उस रॉड को बेसिकली मैं ऐसे बना देता हूँ। ये अपना रॉड है, देखना ये अपना रॉड है, और इस रॉड को तुम देखोगे तो इस रॉड के <clears throat> ये वाला जो पॉइंट है मिड पॉइंट, ये लाइन है मिड पॉइंट, इस मिड पॉइंट पे हमें वैल्यू निकालना है। तो इस मिड पॉइंट के लिए जो है अब यहाँ से कुछ एक्स डिस्टेंस पे चले जाते हैं, यहाँ से कुछ एक्स डिस्टेंस पे चले जाते हैं, और एक थिकनेस डी एक्स का ये जो एलिमेंट है इसकी थिकनेस डी एक्स है, और इस डी एक्स एलिमेंट का एक स्ट्रिप कंसीडर कर लिए। तो ये वाली जो लेंथ है ये कुछ ये पॉइंट पी से ये कुछ अल्फ कुछ थीटा डिग्री पर मैं कंसीडर कर ले रहा हूँ, ठीक है, क्योंकि पूरा अल्फा होगा ये जो लेंथ है, ये लेंथ यहाँ से कुछ थीटा डिग्री पे। सिमिलरली यहाँ से नीचे भी ऐसा ही एक एलिमेंट है और ये डिस्टेंस मुझे पहले से पता है डी है, तो यहाँ एक ऐसा एलिमेंट है माइनस एक्स डिस्टेंस पे, तो यहाँ से तुम देखोगे ये वाली भी माइनस अल्फा पर होगा। तो मैं इस छोटे से एलिमेंट की वजह से ये एंगल कुछ माइनस थीटा होगा। तो चलो इस छोटे से एलिमेंट ये डी एक्स है तो इसमें कितना मास आया होगा, डी एम मास आया होगा। तो ये, ये डी एक्स है तो इसमें डी एम मास एग्जिस्ट किया होगा। तो इस डी एम का जब अगर मैं फील्ड देखूँगा, तो अगर मैं इस डी एम का फील्ड देखूँ तो बेसिकली इस डी एम का जो फील्ड है वो यहाँ पर आएगा इस वाले अपर वाले की वजह से, और लोअर वाले की वजह से जो फील्ड है वो इधर आएगा। अब इन दोनों फील्ड के हम कंपोनेंट कर देंगे। तो ऊपर वाले फील्ड का अगर मैं कंपोनेंट करता हूँ तो ऊपर वाले फील्ड का एक कंपोनेंट इधर आएगा जो कि होगा, अ, ये डी ई, ठीक है, डी, तो ये आ जाएगा डी ई कॉस थीटा, और इसका वर्टिकल कंपोनेंट आ जाएगा that is D E sine theta. ये फील्ड है किसकी वजह से, छोटे से स्मॉल एलिमेंट की वजह से। सिमिलरली अगर तुम देखोगे ऐसे ही, तो ये जो अगर सिमिलरली ऐसे देखा जाएगा तो ये बेसिकली यहाँ पे ये जो ये वाली जो नीचे वाली डी ई है इसका एक कंपोनेंट भी इधर ही आएगा, that is D E cos theta, और वर्टिकल वाला कंपोनेंट ऐसे जाएगा D E sine theta. Be careful since P, ये जो पॉइंट पी है वो मिड पॉइंट है, ये जो पॉइंट है वो मिड पॉइंट है, this point is mid point. इससे क्या फ़ायदा मिला हमें, मिड पॉइंट होने से फ़ायदा ये मिला कि ये जो डी साइन थीटा है और डी कॉस थीटा सिमेट्रिकली इस प्लेन में एक दूसरे को कैंसिल कर देंगे, मतलब नेट फील्ड Net field along Y axis जो है, वाई एक्सिस के अलॉन्ग नेट फील्ड जीरो आएगा, तो वाई एक्सिस में तो कोई फील्ड आएगा ही नहीं, तो जो नेट फील्ड बचेगा एक्स एक्सिस में बचेगा। तो नेट फील्ड अलोंग जो एक्स एक्सिस बनेगा वो integration of D cos theta, ये फाइनल सोल्यूशन होगा। फाइनल लिमिट कहाँ जाएगा, minus alpha to plus alpha, क्योंकि पूरा एंगल हम लोग अल्फा लिए थे। देखो पूरा ये पूरा पूरा वो एंगल अल्फा लिए थे और इस अल्फा में से छोटा एंगल हमने थीटा कंसीडर किया हुआ। तो ये जो ये फाइनल ये फाइनल हमारा लॉजिक है और इसी लॉजिक को बच्चों हमें इम्प्लीमेंट करना है, इस लॉजिक को हमें इम्प्लीमेंट करना। तो सबसे पहले मैं डी कॉस थीटा कैलकुलेट करता हूँ। तो सबसे पहले मैं डी कैलकुलेट करता हूँ। डी क्या है हम सबको पता है, अगर एक पॉइंट मास है, एक पॉइंट मास है और इससे कुछ आर डिस्टेंस पर फील्ड की जो वैल्यू होती है वो होती है capital G M over R का स्क्वायर। तो उसी तरह से ये जो छोटे एलिमेंट है डी एम, इसकी वजह से जो स्मॉल फील्ड हो जाएगा डी, वो आ जाएगा ग्रेविटेशनल कांस्टेंट इस छोटे का मास और डिस्टेंस, ये डिस्टेंस की हमें ज़रूरत पड़ेगी। ये डिस्टेंस कितना हो जाएगा, X square plus D square under root, ठीक है ना, क्योंकि ये यहाँ से एक्स था और ये डी था। तो finally X square plus D square under root का ये वाला, तो ए का whole square plus multiplied by cos theta की वैल्यू, तो कॉस थीटा की वैल्यू कितनी आ जाएगी, तो कॉस थीटा की वैल्यू आ जाएगी भाई बी बाई एच। तो बी बाई एच बोले तो बी डी और हाइपोटेन्यूज एच पहले ही निकाल चुके, X square plus D square और अंडर रूट, ठीक है। फिर डी एम की वैल्यू, डी एम कितना आ जाएगा बोलो, तो डी एम आ जाएगा रॉड का मास पर यूनिट लेंथ और मल्टीप्लाइड बाई छोटा छोटा लेंथ ये, तो ये डी एम डी एक्स ये सारे, तो नेट फील्ड जो आ जाएगा डी कॉस थीटा की जो वैल्यू आ जाएगी, तो नेट जो D E D cos theta की जो वैल्यू आ जाएगी वो आ जाएगी, रख देते हैं जी, और यहाँ से हाँ देखो डी कॉस थीटा की वैल्यू आ जाएगी, डी की वैल्यू डालो तो डी की वैल्यू ये आ जाएगी X square plus D square और डी एम की वैल्यू आ जाएगी mass per unit length multiplied by D X multiplied cos theta की वैल्यू बोलो तो कॉस थीटा की D over X square plus D square under root. तो फाइनली इसको थोड़ा सा समराइज कर लेते हैं और देखते हैं हमें क्या मिलता है। तो जो डी कॉस थीटा है, तो डी कॉस थीटा का फाइनल समेशन जो मिलेगा वो मिलेगा, देखो G capital M mass of the rod small distance D, और ये मिलेगा कैपिटल एल और ये मिलेगा X square plus D square की पावर थ्री बाई टू और ये डी एक्स से भी मल्टीप्लाई हो जाएगा।
तो ये फाइनली जो है, ये finally this is the basically हमारे पास क्या आ जाएगा, स्मॉल फील्ड डी। अब टोटल जो फील्ड है उसको हम इसको प्रॉपर लिमिट लगा के इंटीग्रेट करेंगे तो नेट फील्ड मिलेगा। तो नेट फील्ड की जो वैल्यू आ जाएगी वो इंटीग्रेशन माइनस अल्फा से प्लस अल्फा, और इसका मैं इंटीग्रेशन कर दूं माइनस अल्फा से प्लस अल्फा। तो इसका इंटीग्रेशन करने के लिए हमें सबसे पहले जो है इस वेरिएबल को एंगल के टर्म में कन्वर्ट करना पड़ेगा। तो इस छोटे से ट्रायंगल से आ जाओ, यहाँ से देखो, अब यहाँ से तुम देखोगे ये डी है, ए एक्स है, तो यहाँ से tan थीटा की वैल्यू निकालो। tan थीटा की वैल्यू, tan थीटा की वैल्यू क्या आ जाएगी, एक्स अपान डी। तो इस ट्रायंगल में आ जाओगे, राइट एंगल ट्रायंगल में, तो हमें tan थीटा की जो वैल्यू आ जाएगी वो आ जाएगी एक्स अपान डी। तो एक्स अपान डी, तो एक्स की वैल्यू आ जाएगी वो आ जाएगी डी tan थीटा भाई। तो एक्स की वैल्यू अगर डी tan थीटा, इसका डेरिवेटिव लो, लो d x is equal to d tan theta का आ जाएगा सेक स्क्वायर थीटा और ये डी थीटा, ठीक है। तो ये डी एक्स है, और साथ साथ यहाँ पे एक्स स्क्वायर और डी स्क्वायर की वैल्यू आ जाएगी। तो एक्स स्क्वायर की value is equal to d square tan square theta plus d square. तो डी स्क्वायर की वैल्यू कितनी आ जाएगी, डी स्क्वायर की value one plus tan square theta के equal one plus tan square equal to sec square theta और डी स्क्वायर। तो ये बेसिकली ये सारी वैल्यू ले जाके यहाँ रखो। तो ये सारी वैल्यू अगर ले जाके रख-, यहाँ रखेंगे तो माइनस, अब लिमिट चेंज कर देंगे, तो ये लिमिट मैं चेंज कर देता हूँ क्योंकि लिमिट बदल जाएगा, बाद में लिमिट रखेंगे। पहले सबसे पहले capital G capital M small D और ए कैपिटल एल और डी एक्स की वैल्यू रखते हैं। डी एक्स की वैल्यू कितना है, d sec square, theta d theta, और ये पूरी x square plus y square की वैल्यू इस पर स्क्वायर चढ़ा हुआ है, तो ये नीचे बचेगा सेक, अ, की पावर क्यू थीटा। तो सेक की पावर क्यू थीटा एक से कट, कट गया, और फाइनली जो इधर मुझे मिला उसकी वैल्यू एक बार हम लोग देखते हैं। तो फाइनली तुम देखोगे, अ, डी स्क्वायर, तो यहाँ से, अ, डी एक्स की वैल्यू डी स्क्वायर और ये डी स्क्वायर, तो यहाँ एक डी ए भी था तो ये एक डी ए डी कट गया, और फाइनली जो है ये एक को, एक कॉस सेक यहाँ बचा सेक थीटा और ऊपर च-, चला गया, तो कैपिटल जी एम डी और एल और कॉस थीटा और डी थीटा। तो ये फाइनली जो है वो net electric field along x axis ये हमें दे रहा। अब हमारा काम है इसको इंटीग्रेट कर लेना। तो जब मैं इसको इंटीग्रेट करूँगा तो प्रॉपर लिमिट जो है माइनस अल्फा से प्लस अल्फा लगा दूंगा। तो प्रॉपर लिमिट लगा के इंटीग्रेट करो, देखो कितना आता है। सब लोग वीडियो पॉज करके और खुद से देखो खुद से इंटीग्रेट करोगे तो ज़्यादा फील आता है। तो G capital M small D और कैपिटल एम कॉस थीटा का इंटीग्रेशन साइन थीटा और साइन थीटा की जो वैल्यू आएगी यहाँ से और माइनस अल्फा से प्लस अल्फा, तो यह आ जाएगा कैपिटल जी स्मॉल डी और एल और ये आ जाएगा साइन अल्फा और यहाँ से प्लस साइन अल्फा, ठीक है, मतलब ये आ जाएगा two times G capital D small D upon L और साइन अल्फा। साइन अल्फा की वैल्यू डाल दिया जाए तो साइन अल्फा की अगर वैल्यू यहाँ से डाल दिया जाएगा तो देखते हैं कि साइन अल्फा की वैल्यू कहाँ क्या निकाले थे। साइन अल्फा की वैल्यू हम निकाले थे L by four D square plus L square. तो साइन अल्फा की वैल्यू जो हम निकाले थे यहाँ से वो आ जाएगा two G M D over L और L upon four D square plus L square under root. तो साइन अल्फा ये एल ए एल इसको काट दिया तो फाइनली मुझे जो नेट फील्ड मिला वो एक्स एक्सिस के अलोंग होगा और उसकी वैल्यू आएगी टू एम जी डी और डिवाइडेड बाई यहाँ से four D square plus L square under root. ये देखो डी ये कहाँ से आ रहा है, डी लग रहा है थोड़ा सा मिस्टेक हो गया है यहाँ पे। तो यहाँ से तुम देखोगे mass per unit length cos theta equal to B by H, तो B cos theta equal to B by H, ये वाला डी यहाँ से आ रहा है तो बी बाई एच, और अगर ये डी यहाँ से आ रहा है तो डी एक्स की जो वैल्यू आ जाएगी, एक्स डी एक्स की वैल्यू आ जाएगी tan theta is equal to P by B, तो पी बाई बी और ये डी डी सेक स्क्वायर थीटा, और यहाँ से देखो यहाँ एक हल्का सा मिस्टेक हो गया है तो यहाँ डी स्क्वायर डी की पावर थ्री बचेगा, तो डी की पावर थ्री बचेगा तो यहाँ एक डी बच जाएगा, तो एक डी यहाँ बच जाएगा, बात समझ में आ रहा है ना। तो एक डी यहाँ से बच जाएगा तो ये डी, ये डी ऊपर में नहीं आएगा, एक थोड़ा सा हमें मिस्टेक हो गया है तो ये डी यहाँ पे नहीं आएगा और ये डी यहाँ आएगा नीचे, ठीक है। तो ये फाइनली मुझे सही करना पड़ेगा, कोई बात नहीं, ठीक है। तो ये डी यहाँ आएगा तो ये डी यहाँ आ जाएगा, तो ये जितना डी हम लिखे हैं ये वाला डी, ये सारे डी नीचे आएंगे, ठीक है। तो ये आप सही कर लेना, ये डी है, ये डी है, ये डी है। तो फाइनली अगर तुम देखोगे तो लास्ट में वही कहानी होना था जो होगा। तो फाइनली ये वाला डी, तो ये this is the final expression of the net field exist, this is the final solution of this problem. तो ये क्या है, बेसिकली आपको खुद से अटेम्प्ट करना पड़ेगा, खुद से करना पड़ेगा। और आई होप कि समझ में आ गया होगा, नहीं समझ में आया तो वीडियो कई बार पॉज करो और खुद ट्राई करो, सेल्फ ट्राई करो और खुद देखो। Thanks for watching this video.